साथियों, जब हम बागवानी करते हैं तो हम कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शन भी चाहते हैं जिससे बागवानी के साथ साथ हमारे कुछ ऐसे पौधे भी तैयार हो जाएं जो लंबे टाइम तक चले और जब हमें अपने पैसे की ज़रूरत पड़े एक एफडी के रूप में, तब हम उनका उपयोग कर सकें। उसके अंदर आपकी जो खेत की बाउंड्री है वो आती है। आप ये भी ध्यान रखिए कि जब भी आप प्लांटेशन करें बाउंड्री के ऊपर तो डोल से कम से कम पाँच फीट छोड़ के ज़रूर करें। पाँच फीट दूरी रखने से क्या है कि दूसरे खेत वाले को वो पौधा डिस्टर्ब नहीं करेगा और आसानी से चलेगा। अब इसके अंदर बाउंड्री के अंदर क्या क्या ऑप्शन है साथियों? पहला ऑप्शन है बांस, बैम्बू। ये बहुत अच्छा विकल्प है। तीन साल बाद पहली कटाई पे आ जाता है और उसके हर दो से ढाई साल बाद वो कटाई चलती रहती है। और अगर कुछ करना चाहते हो तो ये महोगनी का पौधा है, एक अफ्रीकन महोगनी करके पौधा होता है और ये लकड़ी के लिए जहाज़ वगैरह में इसका है और काफ़ी मल्टीपर्पज़ ये पौधा होता है। इसकी जो लकड़ियां हैं वो काफ़ी उच्च गुणकारी और अच्छे कामों के लिए यूज़ की जाती है। अच्छी लाइफ होती है। लेकिन आप जहाँ भी इसके बारे में पढ़ेंगे कि ये पौधा कैसा है तो हर वीडियो, हर यूट्यूबर, हर सोशल मीडिया ट्रेड यही कहेगा कि ये करोड़पति बनाता है। साथियों, ये तो पता नहीं ये बनाएगा कि नहीं बनाएगा, लेकिन अगर आप इसको लगाएंगे 20 साल का अगर इसको आप टाइम दे पाते हैं तो आप इसको लगाएं। शॉर्टकट किसी चीज़ का नहीं है, हर जगह दस साल दस साल दे रखा है, ऐसा नहीं होता। मैं 20 साल इसको मान के चलता हूँ, 20 साल के अंदर ये काफ़ी अच्छी इनकम आपको निकाल के देगा। इसको बाउंड्री पे लगाएं, सीधा चलता है, काफ़ी जल्दी तैयार होता है। इसको खेत की बाउंड्री पे आसानी से लगाया जा सकता है। ये आप ध्यान रखिए, जिस साइड खाली रास्ता है, जंगल की ज़मीन है, सरकारी ज़मीन है, उस साइड इसको लगाएं तो और भी अच्छा विकल्प है। या रोड की साइड लगाएं, रोड से आने वाली डस्ट को भी रोकेगा और रोड की जगह जो कवर होगी वहाँ पर ये आसानी से फल फूलेगा और ग्रोथ भी इसकी लाजवाब होगी। तो साथियों, एक समय आता है कि जब इसको पानी की ना के बराबर ज़रूरत है, सिर्फ बरसात के भरोसे ये पौधा ग्रोथ करता रहता है। तो उनके लिए भी अच्छा है जो आने वाले समय में पानी या वाटर लेवल बहुत नीचे जाने वाला है और और फलदार पौधे नहीं होंगे और जो फ़िलहाल हो रहे हैं, तो आप ये ऑप्शन भी एक लेके चल सकते हैं। बागवानी के साथ साथ आप बाउंड्री पे अगर इस तरह के पौधे लगाएंगे तो आपको एक्स्ट्रा इनकम होगी। शुरुआत में लोग सफ़ेदे लगाते थे, पॉपुलर लगाते थे। पॉपुलर तो आज भी लगाते हैं लेकिन नहरी क्षेत्रों में लगाते हैं। सफ़ेदे गवर्नमेंट ने अधिकतर जगह बैन कर दिए हैं क्योंकि वो पानी बहुत ज़्यादा मांगते हैं। दूसरा, दूसरे की फसल को वो डिस्टर्ब भी करते हैं। तो इसलिए महोगनी एक अच्छा ऑप्शन निकल के आया है, तो आप इनकी प्लांटेशन करके एक अच्छा मुनाफे की उम्मीद कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। धन्यवाद। Jai hind.